Good morning. SSC MTS 2019 के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। एक सप्ताह पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने लॉजिकली समझाया था कि mts 2019 की वैकेंसीज कितनी बढ़ सकती हैं और उसका कट ऑफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा। आप लोगों ने उस वीडियो को देख लिया होगा। उसमें मैंने एक्सपेक्ट किया था कि mts 2019 की वैकेंसीज 11000 प्लस हो सकती हैं। जो कैंडिडेट्स मुझ पर भरोसा रखते हैं उन्होंने तो इस एक्सपेक्टेशन का स्वागत किया, किंतु बहुत से कैंडिडेट्स को मेरा लॉजिक समझ में नहीं आया। एकदम से 7000 से बढ़कर 11000 प्लस हो जाना, इस पर बहुत से कमेंट्स भी आए कि ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन आप देखिए, मेरे उस वीडियो को अपलोड करने के बाद डिफरेंट आरटीआईज के माध्यम से वैकेंसीज की स्थिति क्लियर होने लगी और अभी एक सप्ताह ही बीते बीते होंगे, 9000 वैकेंसीज की सूचनाएँ आरटीआई के माध्यम से मिल चुकी हैं और ये सूचनाएँ मात्र चार रीजन्स की हैं। अभी तो पाँच रीजन्स की वैकेंसी की सूचनाएँ आनी बाकी हैं और इसमें डे टू डे प्रोग्रेस ही होनी है। जैसे कि एनआर की वैकेंसीज चार पाँच दिन पहले 3515 बताई गई थी, जबकि latest आरटीआई रिपोर्ट के अनुसार अब एनआर में 3576 वैकेंसीज हैं और अकेले दिल्ली में तीन हज़ार एक सौ उनहत्तर वैकेंसीज हैं। तो आइए देखते हैं कि latest vacancy पोजीशन क्या है। लेकिन अब तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि रीजन वाइज वैकेंसीज कितनी इंक्रीज हुई हैं। एनआर रीजन में पहले 1534 वैकेंसीज थी, अब बढ़कर के एनआर रीजन में दो हज़ार सात सौ बानवे वैकेंसीज हो गई हैं। और ऐसे ही 18 से 27 एज ग्रुप में अगर हम बात करें तो पहले वैकेंसीज थी 656 और अब ये बढ़कर के हो गई हैं सात सौ चौरासी। तो इस तरह से एनआर रीजन में जो कुल इंक्रीज हुई है वैकेंसी, वो हुई है एक हज़ार तीन सौ छियासी वैकेंसी जो हैं वो एनआर रीजन में बढ़ी हैं। और इसमें अकेले दिल्ली में तीन हज़ार एक सौ उनहत्तर वैकेंसी जो हैं वो आज की डेट में हो गई हैं। अब आइए आगे बढ़ते हैं, ईस्टर्न रीजन की बात करते हैं। तो ईस्टर्न रीजन में पहले वैकेंसीज थी 18 से 25 एज ग्रुप में 856 और अब ये वैकेंसीज बढ़कर के हो गई हैं 907।
ऐसे ही 18 से 27 एज ग्रुप में केवल थोड़ी सी कमी आई है, 101 वैकेंसीज थी पहले, अब घट करके 100 वैकेंसीज हो गई हैं। ये बिल्कुल नॉमिनल फ़र्क है, कोई इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ईस्टर्न रीजन में जो है वो 50 वैकेंसीज की वृद्धि हुई है, 50 वैकेंसी जो है वो ईस्टर्न रीजन में बढ़ी हैं। अब आगे बात करते हैं वेस्टर्न रीजन की। तो वेस्टर्न रीजन में पहले जो वैकेंसीज थी वो थी 1395 और अब ये बढ़कर के हो गई हैं 1614 वैकेंसीज 18 से 25 एज ग्रुप में। जबकि 18 से 27 एज ग्रुप की बात करें तो वहाँ 360 वैकेंसीज थी, घट करके एक सौ बहत्तर हो गई हैं। तो उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि बाद में ये वैकेंसीज बढ़ेंगी, अभी और बढ़ेंगी तो वो कवर हो जाएंगी। तो इस तरह से अगर हम वेस्टर्न रीजन की बात करें तो 31 वैकेंसी जो है वो इंक्रीज हुई हैं। और एसआर रीजन की अगर हम बात करें तो एसआर रीजन में जो है पहले 274 वैकेंसीज थी और 18 से 25 एज ग्रुप में, और ये वैकेंसी जो हैं वो बढ़ करके 786 हो गई हैं। ऑलमोस्ट 3 टाइम्स वैकेंसीज बढ़ गई हैं, तिगुनी हो गई हैं। और 18 से 27 एज ग्रुप में 40 से बढ़ करके 51 हो गई हैं। तो इस तरह से कुल जो है 523 वैकेंसी जो है वो एसआर रीजन में बढ़ी हैं, साउदर्न रीजन में बढ़ी हैं। और वो कैंडिडेट जिन्होंने तमिलनाडु को प्रेफर किया, किया है उनके लिए गोल्डन चांस है, क्योंकि तमिलनाडु की वैकेंसी लगभग 3 गुनी बढ़ चुकी हैं। तो आप इसी से अंदाज़ा लगाइए कि कट ऑफ कितनी लो हो जाएगी और सिलेक्शन के चांसेस कितने ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो ये था एक रीजन वाइज वैकेंसी कितनी बढ़ी है। अब आइए बात कर लेते हैं कि टोटल वैकेंसीज कितनी इंक्रीज हुई हैं। तो ये SSC MTS 2019 की latest vacancy position आपके सामने है। एनआर रीजन में 18 से 25 एज ग्रुप में पहले 1534 वैकेंसीज थी, अब ये बढ़कर 2792 वैकेंसी हो गई हैं। 18 से 27 एज ग्रुप में 656 वैकेंसीज थी, ये बढ़कर 784 वैकेंसी हो गई हैं। तो टोटल जो है 2190 वैकेंसीज पहले थी, अब बढ़कर के 3576 वैकेंसीज हो गई हैं। अभी देखिए 4 दिन पहले 3515 की रिपोर्टिंग थी, अब देखिए 4 दिन में ही जो है वैकेंसीज बढ़ करके पाँच सौ छिहत्तर हो गई हैं। तो ऐसे ही देखिए day to day vacancies increase करेंगी और जो मेरा एक्सपेक्टेशन है 11000 प्लस का वो 100% ट्रू होगा, 11000 प्लस ही होंगी वैकेंसी एमटीएस की। आप देखते जाइए। नेट इंक्रीज कितना हुआ, 1386 का। इसमें अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में 18 से 25 एज ग्रुप में जो है वो वैकेंसीज बढ़कर के 2417 हो गई हैं और 18 से 27 एज ग्रुप में सात सौ बावन वैकेंसी हो गई हैं। तो अकेले दिल्ली में कुल तीन हज़ार एक सौ उनहत्तर वैकेंसीज हो गई हैं। और इसी वैकेंसी इंक्रीज को लेकर मैंने एक दिल्ली का अलग से वीडियो अपलोड किया है एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेड कट ऑफ का, वो आप लोग देख लीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं एसआर रीजन की। तो एसआर रीजन में जो है 18 से 25 एज ग्रुप में दो सौ चौहत्तर वैकेंसीज थी, अब ये वैकेंसीज बढ़कर सात सौ छियासी हो गई हैं। 18 से 27 एज ग्रुप में 40 वैकेंसीज थी, ये बढ़कर के इक्यावन हो गई हैं। तो टोटल पहले 314 वैकेंसीज थी और अब 827 वैकेंसीज हो गई हैं। इस तरह से जो नेट इंक्रीज हुआ है ये 523 वैकेंसी जो हैं एसआर में इंक्रीज हुई हैं। और इस वैकेंसी के बढ़ने से सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट मिलेगा वो तमिलनाडु के कैंडिडेट्स को मिलेगा, क्योंकि तमिलनाडु में कैंडिडेट्स की जो वैकेंसीज हैं वो ऑलमोस्ट तीन गुनी हो चुकी हैं। तो इससे कंपटीशन रेशियो लो हो जाएगा, कट ऑफ लो हो जाएगी और इस तरह से जो है देखिए कि सिलेक्शन के चांसेस जो हैं उनके काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अब आइए वेस्टर्न रीजन की बात करते हैं। तो देखिए वेस्टर्न रीजन में 18 से 25 एज ग्रुप की जो वैकेंसीज थी वो थी तेरह सौ पंचानवे, अब ये बढ़कर के एक हज़ार छः सौ चौदह वैकेंसी हो गई हैं। 18 से 27 में कमी हुई है, 360 से एक सौ बहत्तर हुई हैं, लेकिन इस कमी का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, वैकेंसीज अभी और बढ़ेंगी। और दूसरा ये है कि, अ, वेस्टर्न रीजन में महाराष्ट्र की वैकेंसी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेंगी, तो इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, वैकेंसीज बढ़ेंगी। तो इस तरह से अगर हम वेस्टर्न रीजन की बात करें तो वेस्टर्न रीजन में जो है टोटल पहले 1755 थी, अब जो है 1786 हो गई हैं। तो ये 31 वैकेंसी फ़िलहाल इंक्रीज है, लेकिन वेस्टर्न रीजन में वैकेंसी जो है वो 500 से 700 के बीच में जो है वो बढ़ने की पूरे एक्सपेक्टेशन है, बढ़ेंगी। देखते जाइए, अभी latest पोजीशन महीने दो महीने में और आने वाली है। 100% जो है वेस्टर्न रीजन में बढ़ेगी वैकेंसीज और वो भी वैकेंसी जो है महाराष्ट्र में बढ़ेंगी। अब आइए ईस्टर्न रीजन की बात कर लेते हैं। तो ईस्टर्न रीजन में जो है 18 से 25 एज ग्रुप में 656 वैकेंसीज थी, बढ़कर के 907 हो गई हैं। 18 से 27 एज ग्रुप में 101 वैकेंसीज थी, एक वैकेंसी कम हो गई, 100 हो गई हैं। तो टोटल नौ सौ सत्तावन से बढ़कर 1007 हो गई हैं। तो नेट इंक्रीज जो हुआ है वो 50 वैकेंसीज का हुआ है। तो इस तरह से अगर आप देखिए तो आज की डेट में जो टोटल वैकेंसी पोजीशन है सोलह सौ, तेरह सौ छियासी, पाँच सौ तेईस, इकतीस और पचास, उन्नीस सौ नब्बे वैकेंसीज बढ़ने की सूचना प्राप्त हुई है। इस 1990 को सात हज़ार निन्यानवे में जोड़ लें तो 9,900 वैकेंसी SSC MTS में आज की डेट में एग्जिस्ट कर रही हैं। तो 9000 प्लस तो ये अभी एक हफ्ते के अंदर की पोजीशन है। अभी पाँच रीजन्स की वैकेंसीज की स्थिति आनी बाकी है और इन स्टेट्स में भी स्पेशली नॉर्दर्न रीजन में और वेस्टर्न रीजन में 100% चांसेज है कि वैकेंसी अभी और बढ़ेंगी। तो आइए अब डिस्कस कर लेते हैं कि वैकेंसीज बढ़ने का कट ऑफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, सिलेक्शन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आइए देखते हैं। देखिए, जैसा कि आयोग का क्राइटेरिया है, वर्टिकल रिजर्वेशन के आधार पर एक और दो के रेशियो में और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के आधार पर एक और तीन के रेशियो में डीवी के लिए कैंडिडेट्स को कॉल किया जाता है। तो इस तरह से लगभग अगर 11,000 वैकेंसीज हम मानकर चलें तो लगभग 25,000 कैंडिडेट्स को डीवी के लिए कॉल किया जाएगा। 25,000 प्लस कैंडिडेट्स को जो है डीवी के लिए कॉल किया जाएगा और कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स ऑलमोस्ट साठ पैंसठ हज़ार होंगे। तो इस तरह जो कंपटीशन रेशियो है वो एक अनुपात दो से थोड़ा ही ज़्यादा रहेगा। अगर आपका रिजल्ट सीएचएसएल और सीजीएल के पहले आ जाता है तो भी जो कट ऑफ है उसमें तीन से चार अंकों की कमी आ जाएगी। फिलहाल का जो एक्सपेक्टेशन है उससे तीन और चार अंक जो है वो कम रहेगी। और अगर आपका रिजल्ट सीएचएसएल और सीजी सीजीएल 18 के बाद आता है और ये चीज़ आपके लिए बहुत ही आपके हित में रहेगी, तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो अभी तक के एक्सपेक्टेशन थे उससे पाँच से छः अंक जो है वो कम रहने की पूरी संभावना है। और इस तरह से उन कैंडिडेट्स के सिलेक्शन के चांसेस बहुत बढ़ जाएँगे जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स जो हैं वो मार्जिन पर हैं, कट ऑफ के बिल्कुल करीब हैं, उनके सिलेक्शन के चांसेस जो हैं वो ब्राइट होंगे। तो इसी आधार पर मैंने दिल्ली के लिए एक वीडियो अपलोड कर दिया है, आप देख लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, मैं और भी स्टेट्स की कट ऑफ के वीडियो अपलोड कर दूंगा। I hope ये वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर किसी प्रकार की कोई क्वेरी हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। Okay, thank you.